दोस्तों, अगर आपके PhonePe के माध्यम से कोई ऑटो पे सेटअप है और हर महीना आपके अकाउंट से पैसा कट जा रहा है PhonePe के माध्यम से, तो देखिए जो है ऑटो पे जो अब आप सेटअप करते हैं तो अलग-अलग तरीके के ऑटो पे होते हैं। जैसे आपने कोई ऐप का सब्सक्रिप्शन ले रखा है, ठीक है, या फिर म्यूचुअल फंड ले रखा है, तो उसकी हर महीना जो किस्त है, हर महीना जो एसआईपी है वो आपकी कटती रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी जो है एसआईपी जो मेरी चल रही है तो हर महीने यहाँ पे कट जा रहा है। जब भी आप जैसे सब्सक्रिप्शन आप ले रहे हैं या फिर गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एसआईपी कर दी, या फिर कोई ऐप का सब्सक्रिप्शन, जैसे कि ऐप का सब्सक्रिप्शन है तो हर महीने की जो डेट होगी उस डेट पे ऑटोमेटिक आपका, जैसे आपने PhonePe के माध्यम से उसको अटैच करके ऑटो पे सेट करा हुआ है तो उसी डेट को आपके PhonePe में जो बैंक अटैच होगी उसी से कटने लगेगा। तो कैसे आप ऑटो पे को बंद कर सकते हैं, तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, PhonePe में लॉगिन कर लेना है। लॉगिन हो गया, उसके बाद आपको अपनी प्रोफाइल पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। इस पर जब आप क्लिक कर देते हैं, थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑटो पे का ऑप्शन दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि कितने ऑटो पे यहाँ पर सेटअप हैं। तो ये देखिए लिखा है एंजल एम एफ करके, तो एंजल वन का ये ऑटो पे सेटअप है, यानी कि साथ एस आई पी होगी, इसका ऑटो पे यहाँ पर सेटअप है। तो यहाँ पर एंजल वन ऐप के माध्यम से हमारा ऑटो पे यहाँ से सेटअप है। तो एंजल वन को भी मैं ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए ये वाला यहाँ से सेटअप है, ठीक है। तो आप चाहे तो यहाँ से उस एप्लीकेशन से भी जाकर बंद कर सकते हैं, या फिर जैसे PhonePe से आपने किया हुआ है तो PhonePe से भी कर सकते हैं। तो जैसे ये PhonePe से है तो इसको मुझे बंद करना है, तो बस इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे लिखा है पॉज, ठीक है। इसको यहाँ से मतलब रोक भी सकते हैं या फिर पूरी तरह से ही आप इसको डिलीट कर सकते हैं। देखिए नीचे आएंगे तो डिलीट ऑटो पे का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे, कंफर्म कर देंगे, फिर आपका ऑटो पे यहाँ से बंद होगा। उससे पहले आपका जो भी बैंक अकाउंट ऐड होगा, जैसे बैंक अकाउंट ऊपर लिखा है, तो जो भी ऐड होगा उसका यूपीआई पिन आप यहाँ पर डाल देंगे। यूपीआई पिन डालने के बाद यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद जो ऑटो पे है यहाँ से रिमूव हो रहा है और नेक्स्ट मंथ से जो मेरा पैसा है, जो एसआईपी जा रही थी, वो यहाँ से जाना बंद हो जाएगी। ये देखिए यहाँ से डिलीट हो गया। इसी तरह से और कोई सब्सक्रिप्शन ले रखा है उसका भी इस तरह से बंद कर सकते हैं। जैसे सब्सक्रिप्शन है इसको बंद करना है तो इसको भी यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप जो है PhonePe में कोई भी ऑटो पे बंद कर पाएंगे।